ओ यूट्यूबर, ओ यूट्यूबर, क्या हुआ है, YouTube से कितना पैसा मिला है। तो ये चीज़ दोस्तों, ये पांच गलतियां आप कभी भी नहीं करना चाहिए आपके चैनल पर, क्योंकि दोस्तों मैंने तीन चैनल बनाया है और तीन चैनल में से दो चैनल मेरा चल रहा है और एक चैनल की जितना मैंने मेहनत किया है सारी मेहनत मेरा बेकार हुआ है, क्योंकि मैंने फर्स्ट जो शुरुआत में जो चैनल मैंने बनाया है उस चैनल पर मैंने ये पांच गलतियां किया है और इसलिए मेरा चैनल बिल्कुल बेकार हुआ है। तो ये पांच गलतियां क्या हैं और क्या ये गलतियां हैं, आपको क्यों नहीं करना है, एक एक गलतियां की जो रीज़न होता है, जो कारण होता है, मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मेरा एक ही रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो मैं भाई मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों ये जो चैनल है बिल्कुल मेरा नया चैनल है और जो मतलब बीच में मैंने जो चैनल बनाया है उस चैनल से मेरा थोड़ा बहुत अर्निंग हो रहा है। तो दोस्तों ये सारी चीज़ों की जो स्क्रीनशॉट है मैंने यहाँ शेयर किया है, आप लोग देख लीजिए। तो दोस्तों हम लोग क्या गलती करते हैं, दोस्तों देखिए एक चैनल बनाने के बाद शुरुआत में तो हम लोग मोटिवेट होकर दो तीन वीडियो अपलोड कर लेते हैं और उसके बाद दोस्तों जब देखते हैं कि वीडियो पर व्यूज़ नहीं आ रहा है तो आप लोग क्या करते हैं कि वीडियो बनाना बंद कर देते हो। आपको लगता है कि YouTube पर तुरंत व्यूज़ आना चाहिए, तो भाई ये सबसे बड़ी गलती होता है, क्योंकि YouTube पर लॉन्ग वीडियो पर तुरंत व्यूज़ नहीं आता है। और उसके बाद ये भी लोग करते हैं जैसे कि एक चैनल पर शॉर्ट वीडियो अपलोड करते हैं, लॉन्ग वीडियो अपलोड करते हैं। तो लॉन्ग वीडियो और शॉर्ट वीडियो में दोनों में क्या अंतर होता है दोस्तों, ये काफ़ी लोग गलती करते हैं। आप, आप लोग जाके YouTube पर सर्च करके देख सकते हो, जैसे कि दस video लॉन्ग वीडियो अपलोड किया है और बीस वीडियो शॉर्ट वीडियो अपलोड किया है। अक्सर एक शॉर्ट वीडियो वायरल हुआ है और उस वीडियो से आपने दस हज़ार सब्सक्राइबर्स गेन कर लिया है। तो उसके बाद आप लोग क्या करते हैं कि आपको लगता है कि अबे लॉन्ग वीडियो अपलोड करना है क्योंकि लॉन्ग वीडियो से ज़्यादा पैसा आप कमा सकते हो। तो जब लॉन्ग वीडियो अपलोड करते हैं, लॉन्ग वीडियो पर जैसे ही अपलोड करेंगे तो लॉन्ग वीडियो पर इतना व्यूज़ नहीं आता है, क्योंकि आपने जो शॉर्ट वीडियो अपलोड किया है शॉर्ट वीडियो के रिलेटेड ऑडियंस आपके चैनल पर आया है। तो शॉर्ट वीडियो वाला जो इसी तरह वीडियो देखने वाला है तो क्या लॉन्ग वीडियो देखेंगे ऑडियंस? कभी नहीं देखेंगे। तो ये मतलब ज़्यादातर न्यू क्रिएटर्स ये गलतियाँ करते हैं और ये भी गलतियां करते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपके गांव में किसी सांप वाला खेल मलाड़ी वाला आया है, तो आपने क्या किया कि वहां जाके एक वीडियो शूट किया है और आपके चैनल पर अपलोड कर दिया है। तो ये जो, जो गलतियां हैं, देखिए एक चैनल पर एक ही नीच पर वीडियो अपलोड करना होता है। दोस्तों हम लोग क्या करते हैं कि mix content, mix content upload करने से क्या होता है कि आपके चैनल पर जो सब्सक्राइबर्स इंक्रीज होंगे ना, जो सब्सक्राइबर्स गेन होता है ना, तो अगर एक, एक कैटेगरी में आप वीडियो अपलोड करते हो और एक ही कैटेगरी का सब्सक्राइबर्स मिलता है ना, तो जब आप वीडियो अपलोड करते हो तो आपके चैनल पर थोड़ा बहुत व्यूज आएंगे। लेकिन आपने खेल मलाड़ी वाला जो वीडियो अपलोड किया है मान लीजिए, और उस वीडियो पर, उस वीडियो को वीडियो जो है वायरल हुआ है और उस वीडियो से आप आपको बीस हज़ार सब्सक्राइबर्स मिल गया है मान लीजिए। तो जब आप टेक रिलेटेड वीडियो अपलोड करते हो ना, तो ये तो गलत सब्सक्राइबर्स आपके चैनल पर आया है, तो कभी आपकी टेक रिलेटेड वीडियो देखेंगे, कभी नहीं देखेंगे। तो उसके बाद आप लोग क्या कहते हैं कि जब मैं वीडियो अपलोड करता हूँ तो मेरा वीडियो पर व्यूज़ भी नहीं आ रहा है। तो दोस्तों ये गलती आप नहीं करना है। दोस्तों एक ही niche के ऊपर वीडियो अपलोड करना है, जो niche के ऊपर आपको इंटरेस्टेड है, यानी कि जिस कैटेगरी में आपको इंटरेस्टेड है एक ही कैटेगरी में आपको वीडियो अपलोड करना चाहिए। थर्ड सॉरी सेकंड जो दोस्तों गलतियां आप लोग करते हो, क्योंकि मैंने ये गलतियां किया है और मुझे याद है, इसलिए आप लोग को मैं सबसे पहले ये मतलब माना कर रहा हूँ कि आप लोग ये गलतियां नहीं करना चाहिए। क्योंकि देखिए आप तो एक चैनल बना लेते हो और एक चैनल पर वीडियो अपलोड करते हो। आपने 10 वीडियो आपके चैनल पर अपलोड किया है, उसके बाद आपने 20 दिन गैप कर दिया है। आपने 5 वीडियो अपलोड किया है 20 दिन बाद, तो आपने फिर 2 महीने आपके चैनल पर वीडियो अपलोड नहीं किया है। उसके बाद आपने YouTube पर एक दिन एक वीडियो थोड़ा बहुत वीडियो देख लिया है, उस वीडियो से थोड़ा बहुत आपको मोटिवेट मिला है, तो फिर से आपके चैनल पर आपने काम करना शुरू किया है। तो इसमें क्या होता है कि आपके चैनल की जो रीच होता है ना, रीच पूरी तरह से डाउन हो जाता है, क्योंकि YouTube पर एक कंसिस्टेंसी आपको मेंटेन करना होता है। कंसिस्टेंसी काफ़ी, कंसिस्टेंसी क्या होता है देखिए, कंसिस्टेंसी यह होता है कि आपने मान लीजिए आपके चैनल पर हफ्ता में 2 वीडियो अपलोड करते हो, तो हफ्ता में 2 वीडियो अपलोड करते करते आपने 2 हफ्ता दो दो वीडियो अपलोड करके गया, और उसके बाद आपने क्या कि हफ्ता में एक ही वीडियो अपलोड नहीं किया है, आपने वीडियो अपलोड कर देना करना बंद कर दिया है, फिर आपने 2 महीने बाद फिर से वीडियो अपलोड करना शुरू किया है। तो ये कंसिस्टेंसी जो है ये आप मेंटेन नहीं कर रहे हो। कंसिस्टेंसी ऐसे मेंटेन होता है, मान लीजिए आपके चैनल पर आप डेली वीडियो अपलोड करते हो और आपने अक्सर डेली वीडियो अपलोड करना बंद कर दिया है, तो आपकी जो कंसिस्टेंसी है यह आप बिल्कुल मेंटेन नहीं कर रहे हो। तो कंसिस्टेंसी मेंटेन करके आपको आपके चैनल पर वीडियो अपलोड करना है। दोस्तों थर्ड जो गलतियां होता है, थर्ड गलतियां जैसे कि हम लोग जब वीडियो अपलोड करते हैं, वीडियो अपलोड करने के बाद देखते हैं कि वीडियो पर तो व्यूज़ नहीं आ रहा है, तो उस वीडियो को मान लीजिए मेरा जान पहचान 20 लोग हैं, तो 20 लोगों के पास मैंने वीडियो शेयर किया है, तो पहले तो 2-3 दिन वीडियो थोड़ा बहुत देख लेता है, मेरा जो रिलेटिव है देख लेता है, या खुद की रिश्तेदारों के पास आपने ये वीडियो शेयर किया है, खुद की खुद की फ्रेंड के पास आपने ये वीडियो शेयर किया है, खुद की फैमिली में आप ये वीडियो शेयर किया है, तो पहले तो 2-3 दिन वीडियो देख लेता है, उसके बाद लगता है कि आप अगर आपको अगर आपकी जो रिलेटिव है, रिलेटिव ने वीडियो देखेंगे तो उन्हीं को लगता है कि आप आपकी वीडियो देखने के बाद क्या होता है कि आप आगे जाएंगे ना, तो इसलिए मतलब लोग हिंसा करते हैं, आप आपको हिंसा करते हैं। इसलिए आपकी जो वीडियो है आपके खातिर एक दो सेकंड देख लेते हैं और उसके बाद वीडियो से निकल जाते हैं। तो इस इसी तरह वीडियो देखने से क्या होता है कि आपकी जो वीडियो जो वीडियो आपने अपलोड किया है उस वीडियो की जो रीच है पूरी तरह से डाउन हो जाता है। तो दोस्तों ये चीज़ आपको कभी शेयर नहीं करना है। दोस्तों देखिए वीडियो YouTube पर डालते रहना है और YouTube पर जो टैग, टाइटल, डिस्क्रिप्शन, थंबनेल सारा जो जितना चीज़ YouTube पर वीडियो अपलोड करते समय लगता है ना, सारी चीज़ आपको मतलब सही से ढंग से वीडियो अपलोड करना होता है। और उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि आपके अगर एक से दो मोबाइल है ना, तो सेकंड जो मोबाइल है उसी मोबाइल फ़ोन से आप एक दो बार देख सकते हो, लेकिन अदरवाइज आप किसी रिलेटिव, आप किसी जान पहचान वाले के पास वीडियो शेयर नहीं करना है। वीडियो शेयर करने से लोग आपको हिंसा करने लगता है और जब आप एक दिन YouTube पर मान लीजिए आप सक्सेसफुल नहीं हो पाया है तो आपको कहता है ओ यूट्यूबर, ओ यूट्यूबर, क्या हुआ है, YouTube से कितना पैसा मिला है। तो ये चीज़ मतलब आपके जो आसपास जो पड़ोसी वाले लोग होता है ना, आपको मतलब दमाली करने लग जाता है। तो इसलिए आपको क्या करना है कि वीडियो अपलोड करने के बाद आपको शेयर नहीं करना है। शेयर करने की एक सही रास्ता होता है, जैसे कि जो वीडियो आप क्रिएट करेंगे उस वीडियो की जो मतलब मेन पार्ट होता है ना, ये आप शॉर्ट करके काट करके आप मतलब रील्स पर, फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर अपलोड कर सकते हो। और वीडियो जब अपलोड करेंगे नीचे आप वो पूरे जो पूरा जो वीडियो है पूरा वीडियो की लिंक आप डाल सकते हो। अगर किसी को ये जो शॉर्ट वीडियो आपने बनाया है, शॉर्ट वीडियो अच्छा लगा है और सोचा है कि पूरा वीडियो देखना है तो इस लिंक पर क्लिक करके आपका जो पूरा वीडियो है लोग देख सकता है। लेकिन इसी तरह आपको किसी फ्रेंड, किसी रिलेटिव, किसी जान पहचान लोगों को शेयर नहीं करना है। दोस्तों चौथा जो पॉइंट है देखिए, जैसे कि लगातार आप YouTube पर काम करते हो, लगातार आप YouTube पर वीडियो बनाते हो, YouTube से आप पैसा कमाना चाहते हो, YouTube पर आप मेहनत करने के लिए तैयार हो, लेकिन आप लोग क्या करते हो कि YouTube पर कुछ दिन वीडियो अपलोड करने के बाद दोस्तों आपको लगता है कि मैंने तो इतना मेहनत कर लिया है और फिर भी व्यूज़ नहीं आ रहा है, तो मैंने YouTube पर वीडियो अपलोड नहीं करता हूँ, YouTube मैं छोड़ देता हूँ, YouTube से कुछ नहीं मिलता है। तो भाई असली बात तो ये आया है, देखिए YouTube पर काफ़ी सारा पैसा है। एक जॉब वाला YouTube की जो यूट्यूबर है, यूट्यूबर के साथ ये टक्कर नहीं दे सकता है, इतना YouTube पर पैसा है। तो कुछ लोग क्या करते हैं कि जब देखता है कि वीडियो चैनल पर बिल्कुल व्यूज़ नहीं आ रहा है तो कहता है कि मेरे लिए तो YouTube नहीं है, मेरे लिए YouTube नहीं होता है, YouTube पर आके लोग कैसे पैसा कमाते हैं, इतना मेहनत करना होता है और मैंने तो क्या मतलब बाकी है, सारा कुछ मैंने मेहनत करके देख लिया है, तो मेरा चैनल पर व्यूज़ नहीं आ रहा है, शायद मेरे लिए YouTube नहीं है, तो YouTube छोड़ देता है।
तो एक साल बाद ये छः महीने के बाद फिर से YouTube पर एक वीडियो देखा है और उस video पर थोड़ा बहुत मोटिवेट मिला है ना, तो फिर से कहना है कि मेरा और एक चैनल बनाने के लिए मन कर रहा है, तो चलिए मैं एक नया चैनल बना लेता हूँ और उस चैनल पर मैं अच्छा खासा वीडियो अपलोड करता हूँ। और जब अच्छा खासा वीडियो अपलोड कर, करने के बाद ज़रूर मेरा चैनल पर व्यूज़ आएंगे। तो फिर से आप क्या करते हो कि फिर आप पीछे चले जाते हो। तो भाई ये गलतियाँ आप कभी नहीं करना है। और पांचों जो पॉइंट है, सबसे बड़ी सबसे मेन जो गलतियां हैं कि ये पांच नंबर पर लोग गलतियां करते हैं। जैसे कि दोस्तों पांच नंबर पर गलतियां क्या हैं, देखिए हम लोग एक चैनल बनाने के बाद जब चैनल पर सब्सक्राइबर्स इंक्रीज नहीं होता है, यानी कि सब्सक्राइबर्स नहीं बढ़ता है, तो हम क्या करते हैं कि अपने रिलेटेड बड़े चैनल की जो वीडियो है, वीडियो पर क्लिक करके कमेंट पर चैनल की जो लिंक है शेयर करते हैं। दूसरा किसी ऐप से सब्सक्राइबर्स इंक्रीज करते हैं, तो शेयर करना गलत नहीं है, लेकिन जो स्पैम है, स्पैम हम लोग करते हैं, स्पैम करके चैनल पर सब्सक्राइबर्स इंक्रीज करते हैं और उसके बाद YouTube को लगता है कि ये तो जो सब्सक्राइबर्स है स्पैम सब्सक्राइबर्स है, तो हम लोग ये स्पैम जो है स्पैम वाला गलती करते हैं। जो पांचवा पॉइंट है इसमें स्पैम वाला गलती करते हैं। भाई आप किसी अपने रिलेटेड किसी बड़े यूट्यूबर्स की जो वीडियो है, वीडियो के नीचे कमेंट करके आपकी चैनल की जो लिंक है, लिंक को भी सेंड नहीं करना है, क्यों-, क्योंकि YouTube की जो स्पैम पॉलिसी ना, स्पैम पॉलिसी के अंदर ये चीज़ आता है, तो ये चीज़ आपको कभी नहीं करना है। तो दोस्तों ये पांच पॉइंट आप हर एक टाइम याद करके आपके चैनल पर आपको काम करना है और डेफिनेटली आप YouTube से एक दिन पैसा कमा सकते हो। आपको पीछे नहीं रहना है, आपको आगे जाना है, लेकिन आगे जाने के लिए आपको कड़ी से कड़ी मेहनत करना होता है। YouTube पर आपको बहुत चीज़ ऐसे सीखने की बाकी है, आपको पूरा सीखना है। YouTube आखिर वीडियो व्यूज़ कैसे आता है, YouTube की जो एसईओ है कैसे काम करता है, YouTube की जो एल्गोरिदम है एल्गोरिदम कैसे काम करता है, कैसे वीडियो अपलोड करने से YouTube की एल्गोरिदम आपकी वीडियो को वायरल करा सकता है, आपकी वीडियो कैसे सर्च में लाना है, ये चीज़ कैसे YouTube ने ये काम करता है, ये आपको सीखना बाकी है। अगर जब आप ये सीखेंगे ना तो उसके बाद एक ही वीडियो अगर अपलोड करेंगे ना तो आपकी वीडियो वायरल होने में कोई नहीं रुक सकता है। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट किसी अनदर वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।